नमस्कार दोस्तों, हमारे BS Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम धन त्रयोदशी की कथा का वर्णन कर रहे हैं। धन त्रयोदशी के दिन माता लक्ष्मी की पूजा होती है। इस दिन जो है धन्वंतरी भगवान का भी जन्म हुआ था। धन्वंतरी भगवान की भी पूजा करने से सभी प्रकार के रोगों का नाश होता है। धन्वंतरी भगवान का पूजन करने से किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी हो वो सभी दूर हो जाती है। और लक्ष्मी माता की पूजा करने से सायकाल के समय माता लक्ष्मी का पूजन करें और लक्ष्मी माता की कथा सुनने से लक्ष्मी माता की कृपा पूरे वर्ष बनी रहती है। धनतेरस को दीपावली की बराबरी महत्व होता है। धनतेरस को माता लक्ष्मी की धन प्राप्ति के लिए पूजन अवश्य करना चाहिए और ये कथा जरूर सुननी चाहिए। दोस्तों, साथ में जो है इस दिन नया कोई भी वस्त्र आभूषण जो है, जैसे चांदी की चीज या चांदी की चम्मच या चांदी के पात्र नहीं ले सकते हैं तो आप स्टील भी ले सकते हैं, नई चीज जरूर खरीदते हैं। गहने आभूषण का माता लक्ष्मी का विशेष करके महत्व कहा गया है। दोस्तों, माता लक्ष्मी की कथा इस दिन जरूर सुने, आपको जो है माता लक्ष्मी की कृपा अवश्य प्राप्त होगी। परंतु जो भी दोस्त हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उन सभी से अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में घंटी का बटन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, अब हम कथा प्रारंभ करते हैं। बोलो माता माँ लक्ष्मी की जय, बोलो धन्वंतरी भगवान की जय। दोस्तों, सतयुग की बात है, भगवान विष्णु जो है मृत लोक पर भ्रमण करने की इच्छा से निकले। उस समय माता लक्ष्मी जी ने कहा कि हे स्वामी, मैं भी आपके साथ में चलूंगी। भगवान विष्णु ने कहा, देवी आप मेरे साथ तो चलो, परंतु जैसा मैं कहूंगा वैसा ही आपको करना होगा। लक्ष्मी माता ने हाँ कर दी। भगवान विष्णु लक्ष्मी के साथ में मृत लोक पर आए। भ्रमण करते हुए एक जगह लक्ष्मी माता को कहते हैं कि हे देवी, मैं दक्षिण दिशा को जाता हूं, आप यहीं पर रहना, दक्षिण दिशा को मत आना और मेरे बिना कहे तुम कुछ करना भी मत। माता लक्ष्मी ने हाँ कर दिया। अब भगवान विष्णु जो है दक्षिण दिशा को चले गए। माता लक्ष्मी के मन में एक कौतूहल हुआ, स्त्री के स्वभाव बस ये होता ही है कि मेरे स्वामी दक्षिण दिशा को गए, मुझे जाने से मना किया है, दक्षिण दिशा में ऐसा क्या है?
जो स्वामी वहां पर गए हुए हैं और मुझे मना कर रहे हैं। लक्ष्मी माता भी पीछे पीछे चल दी। थोड़ी दूर जाने पर लक्ष्मी माता ने देखा कि सरसों के खेत खड़े हुए हैं, पीले पीले फूलों से बड़ी सुगंधित सुगंध आ रही है और पीले पुष्पों की चादर जैसी खेतों में छाई हुई है। माता लक्ष्मी को पीले सरसों के फूल बहुत पसंद आए, उन फूलों को तोड़ करके अपने श्रृंगार में लगा लिया। थोड़ी आगे बढ़ी, किसान के खेत में गन्ने देखे, गन्ने को लेकर के माता लक्ष्मी ने तोड़ करके चूसने लगी। उसी समय भगवान विष्णु आ गए। कहा, देवी तुमने मेरी बात का अनादर किया, मैंने पहले किया था कि मेरा कहना जरूर मानना, और तुमने इस किसान, गरीब किसान के खेत में चोरी की है, बिना पूछे तुमने चोरी करी है, इसलिए मैं श्राप देता हूं, बारह वर्ष तक तुम इस किसान की सेवा करो। इतना कहकर के भगवान विष्णु वैकुंठ लोक को चले गए। माता लक्ष्मी जो है किसान के घर पर दासी बनकर के रहने लगी। किसान ने कहा, मेरे पास तो कुछ नहीं, मैं क्या दूं? उसने कहा, मुझे केवल रोटी दे देना, रहने को जगह दे दो, मैं आपके घर के काम करूंगी, खेती में काम करूंगी। किसान ने रख लिया। एक दिन जब से माता लक्ष्मी किसान के घर में आई, किसान के दिन बगड़ने लगे। माता लक्ष्मी ने जो है किसान की पत्नी से कहा कि देवी, आज रसोई बनाने से पहले आप स्नान करके मैं आपको एक मूर्ति दे रही हूं लक्ष्मी माता की, आप उसकी पूजा करो, तुम्हारी सभी मनोकामना पूरी होंगी। किसान की पत्नी ने ऐसे किया, अब तो घर के अंदर धन रत्न भंडार सोने चांदी के ढेर लग गए। किसान बड़ा प्रसन्न हुआ कि जब से ये देवी लक्ष्मी आई है, ये हमारे घर पर जो काम करती है, तब से इसके पैर ऐसे पड़े हैं कि घर के अंदर हम कहीं से कहीं राजाओं जैसी संपत्ति हो गई, दरिद्रता दूर हो गई। बारह वर्ष हो गए, बारह वर्ष बड़े आनंद के साथ कट गया। अब भगवान विष्णु लक्ष्मी को लेने के लिए आ गए। जब भगवान विष्णु आए, किसान ने देखा कि ये विष्णु है। लक्ष्मी जी जाने लगी, लक्ष्मी जी अपने स्वरूप में प्रकट हो गई। किसान कहने लगा, अब मैं नहीं जाने दूंगा। लक्ष्मी माता ने कहा, अब मुझे जाने की आज्ञा दो, मैं तुमसे विदा लेना चाहती हूं। किसान ने कहा, देवी बारह वर्ष तक मुझे पता ही नहीं चला कि तुम साक्षात लक्ष्मी हो। आपकी कृपा से मेरे घर में मंगल हुआ है, धनदान हुआ है, अब मैं आपको जाने नहीं दूंगा। लक्ष्मी माता ने कहा, हे किसान, मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं चंचला हूं। तब किसान कहने लगा, देवी आपको रोकने का कोई उपाय तो होगा। लक्ष्मी माता ने कहा कि कल के दिन तुम्हारे भाग्य से तेरस तिथि है, कार्तिक कृष्ण पक्ष की तेरस है, इसको धन तेरस भी कहते हैं। इस दिन जो है तुम पूरे घर को लीपो, साफ सफाई करो, मेरे लिए जो है एक आसन बनाओ और मेरी पूजा करो, मेरे सामने दीपक जलाना घी का अथवा तिल के तेल का।
मेरी आराधना करना। इस तरह से तुम करोगे तो मैं पूरे वर्ष भर तुम्हारे घर पे रहूंगी। और एक पात्र जो है पीतल का अथवा तांबे का सिक्कों से भर करके जरूर रखना, उसी पात्र में मैं निवास करूंगी, तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी पर तुम्हारे घर में रहूंगी। किसान ने ऐसा ही किया, किसान ने किया, किसान के घर में धन की बरकत होने लगी और लक्ष्मी माता उसी समय दसों दिशाओं में फैल गई, दीपकों की रोशनी में फैल गई, चारों तरफ संसार पर कृपा करने लगी। किसान के घर में पहले की तरह धनदान बना रहा, हर वर्ष धनतेरस को पूजा करने लगा। उसी समय से संसार में धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी की पूजा और ये कथा प्रचलित हुई। इस कथा को जो सुनता है माता लक्ष्मी की कृपा उसके ऊपर जरूर बनी रहती है। आप सभी को जो है धनतेरस पर माता लक्ष्मी का सायंकाल के समय पूजन अवश्य करना चाहिए। माता लक्ष्मी के सामने जो दीपक जलाएं उसमें मोली की बत्ती होनी चाहिए। यहां तक है कि धनतेरस को त्रयोदशी के दिन तेरह दीपक जलाने चाहिए माता लक्ष्मी के सामने एक, बाकी और दीपक कहीं तुलसी पर, नाली पर, चौराहे पर, छत पर, पीपल के पेड़ के नीचे, भगवान की फोटो के आगे इस तरह से जला देने चाहिए। इस प्रकार से आप माता लक्ष्मी की पूजा करें, माता लक्ष्मी कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहे। बोले लक्ष्मी माता की जय।